हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है अभी देखे and welcome to Techstore ओके क्या आप अपने आइफोन में contact widget change करना चाहते हैं क्या आप जाना चाहते हैं आइफोन में contact widget कैसे change करें तो वीडियो आप के लिए हैं तो देखिए सबसे पहले आप यहाँ पर home screen पर long press कर लें कहीं पर भी खाली जगह पर और plus के option पर यहाँ पर click कर लें इसके बाद scroll करके नीचे आए यहाँ पर आप contacts का option देख पाएंगे इस पर click कर लें तो यहाँ पर तो आप simply add कर सकते हैं अलग-अलग तरीके से widget बट अगर आप यहाँ पर add widget पर click करते हैं तो सिर्फ आपको किसी एक बंदे का ही face नजर आता है और अलग-अलग नजर नहीं आता है तो आपको क्या करना है widget पर click करना है इसके बाद आप यहाँ से बंदे को change कर पाएंगे अगर आप किसी और इनसान को रखना चाहते हैं तो यहाँ पर contact पर click करें इसके बाद यहाँ पर आपको search का option आएगा यहाँ पर आप उस बंदे को search कर लें जिसको भी आप add करना चाहते हैं और मैं इस पर देखी क्लिक कर लेता हूँ और इसके बाद आप show buttons भी add कर सकते हैं call और message के लिए तो इसे on कर दें इसके बाद यहाँ से आप बाहर निकल जाएं और आप यहाँ पर done कर दें तो आपको यहाँ पर message का और call का भी option दिख जाएगा इस तरीके से आप change कर सकते हैं contact widget को उमीद करता हूँ आप समझ गया होगी वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को subscribe जरूर करते हैं